दोस्तों नमस्कार मैं हूँ राधा ठाकूर और आप देख रहे हैं हिमाचल अभी अभी हिमाचल प्रदेश का जिला लाखॉल स्पिती खुबसूरत प्राकरतिक नजारों और अनोखे रिती रिवाज और अलग संस्कृती के लिए दुनिया भर में विख्यात है अलग भोगालिक पर स्थितियों और ठंडे मौसम के चलते यहां पर पाई जाने वाली जीव संपदा भी शेश भारत की तुल्ला में अलग है इन दिनों एक ऐसी ही दुरलब प्रजाते का जीव हिमालन कस्तूरी म्रिग लाहौल घाटी में नजर आया है जिसकी तस्वीरे हर किसी को खुब पसंदा रही है खुबसूरत कस्तूरी म्रिग की तस्वीरे रशेल गाउं के फोटोग्राफर इंद्रजीत भानू ने अपने कैमरे में कैद की है इंद्रजीत भानू के अनुसार हिमालन कस्तूरी म्रिग लाहॉल के कई भागों में खासकर चंद्रभागा के वामतट पर देखे जाते रहे हैं इससे पहले मार्श 2018 में भी लाहॉल की मायड घाटी में कस्तूरी म्रिग देखा गया था जब पहली बार मेने से अपनी आखों से देखा तो बहुत ज़्यादा प्रसंता हुई और प्रसंता से ज़्यादा उच्छ सुप्था भी थी कि मैं उसे अपने कैमरे में कैद करूँ और किस्मत ने मुझे पूरा मोका दिया इस दूरलब प्रजाति को अपने कैमरे में केट करने की इस तरह के दूरलब प्रजातियों का हमारे परिवेश में पाया जाना अपने आप में ये गर्व की बात है अता ये हम सभी का परम कर्तब भी बनता है कि बन्य जीमों के इस धर कस्तूरी म्रिग में देखे जाने से वन्य प्राणी विभाग भी काफी उत्साहित है कस्तूरी म्रिग संकट गरस्त दुरलब प्रजादियों में शामिल है हिमालेई क्षेत्र में पच्छी सो मीटर से अधिक क्यूंचाई पर पाया जाता है और दुनिया में ये दुरलब जी सिक्किम और अरुनचल प्रदेश में पाया चाता है इसके शरीर का रंग बदलता रहता है और पेट और कमर का निचला भाग लगभग सफेद ही रहता है और बाकी शरीर कथई भूरे रंग का होता है इसके कान लंबे और गोलाकार होते हैं इसके सुने के शक्ती काफी कवा मिले ताकि प्रकृति की इस खुबसूरत सरंचना की राहत देने वाली तस्वीरे यूहीं देखती रहे ऐसे ही रोचक फीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए जुड़े हिमाचल अभी हव्वी के साथ नमस्कार